हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल स्टडी इन progress पे। जैसा कि आज हम देखने वाले हैं ऑर्डर और रैंकिंग के क्वेश्चन जो केवीएस के हर शिफ्ट में देखने को मिल रहे हैं। इस वीडियो को देखने के बाद क्रम यानी क्रम एवं रैंकिंग से या ऑर्डर एंड रैंकिंग से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हर शिफ्ट में आ रहे हैं उन क्वेश्चनों का आप आसानी से कर पाएंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बगल में बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए और आप वीडियो देख पाएँ। तो देखते हैं, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, ए बी से लंबा है, सी डी से लंबा है परंतु ई से छोटा है, बी डी से छोटा है तथा डी ए से लंबा है, सबसे लंबा कौन है? ऐसा ही क्वेश्चन पूछ रहा है, सबसे लंबा कौन है या सबसे छोटा कौन है या बीच में कौन है, ऐसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं। तो करते हैं इसे। ए बी से लंबा है, इसका मतलब क्या है, इसको ऐसे करेंगे, ए बी से लंबा है, जिधर इसका मुंह खुला होगा वो होगा बड़ा, यानी ए बड़ा है बी से, या ऐसे कह सकते हैं बी छोटा है ए से। तो ऐसे ए बी से लंबा है, यानी ए बी से लंबा है, जिसका इधर मुंह खुला होगा वो होगा लंबा, तो ए बी से लंबा है। आगे देखिए सी डी से लंबा है, इसको अलग बना लेते हैं हम। सी, सी क्या है, डी से लंबा है, सी डी से लंबा है, परंतु ये किंतु परंतु जब आएगा तो ये पहले वाले के लिए आएगा, इसके बाद वाला जो होगा इसका हम संबंध पहले वाले से निकालेंगे। अगर यहाँ जो होता तो हम पहले वाले से या दूसरे वाले से निकालते, जो इसके पास में होगा, जो के जो पास में होगा यानी ये डी, इससे इसका संबंध इसके बाद वाले का निकालते हैं। तो यहाँ क्या है, यहाँ परंतु, परंतु वाले का संबंध होता है इस पहले वाले से जो यहाँ पहले दे रखा है। तो सी डी से लंबा है, यहाँ हो गया सी डी से लंबा है। फिर आगे परंतु ई से छोटा है, ई से छोटा है कौन, सी, जो ये पहले होगा इसका संबंध इससे बनता है जो यहाँ दे रखा होता है। तो ई से छोटा है सी, तो ई से छोटा है सी, ई से छोटा है सी, तो ये हो जाएगा, ई हो जाएगा बड़ा, यानी कि ई हो जाएगा ई, ई से छोटा है सी, तो ये हो गया छोटा, क्योंकि जिधर इसका मुंह खुला होगा होगा बड़ा, इधर वाला होता है छोटा, तो ये हो गया, यही क्वेश्चन एक हो गई। आगे देखें बी डी से छोटा है, बी क्या है, डी से छोटा है। अगर हम यहाँ देखें बी क्या है, डी से छोटा है, बी डी से छोटा है, बी डी से छोटा यानी कि डी हो जाएगा बड़ा, तथा डी ए से लंबा है, तथा डी ए से लंबा है, डी क्या हो जाएगा, ए से लंबा, डी ए से लंबा तथा डी ए से लंबा है। तो डी क्या है, ए से भी बड़ा है और बी से भी बड़ा है, डी ए से भी बड़ा है और बी से भी बड़ा है। तो इन सबको हम एक इक्वेशन में रखें अगर हम, तो हो जाएगा डी, डी ए से भी बड़ा है और बी से भी बड़ा है, तो डी इन तीनों दोनों से बड़ा हो गया। फिर आगे देखें तो आगे क्या हो जाएगा, डी से बड़ा कौन है, डी से बड़ा है सी और ई, तो ये वाली पूरी क्वेश्चन यहाँ रख देते हैं हम डी, इसको अगर हम हटा दें इन सबको, इसको हटा देते हैं, फिर क्या हो जाएगा, ये ये वाली इक्वेशन ये वाली पूरी आ जाएगी यहाँ, डी से बड़ा हो जाएगा सी, डी से बड़ा हो गया सी, सी से बड़ा हो गया ई, तो सबसे बड़ा कौन हो गया, सबसे बड़ा हो गया ई। इस पूरी क्वेश्चन में देखें तो सबसे बड़ा है ई। तो इसमें पूछा क्या है, सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा कौन है, ई। सबसे लंबा कौन है, सबसे लंबा है ई, तो ए ऑप्शन हो जाएगा सही। अगर पूछता सबसे छोटा कौन है तो सबसे छोटा बी हो जाता। तो ऑप्शन में पूछा था हमें सबसे लंबा कौन है क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में पूछा था सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा है ई, जो ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा सही। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पी क्यू से छोटा है परंतु टी से लंबा है, आर सबसे लंबा है तथा एस पी से छोटा है परंतु सबसे छोटा नहीं है। ऊंचाई के घटते हुए क्रम में अंतिम से दूसरा कौन है, यह इन चार ऑप्शनों में से देख के बताना है। तो कैसे करेंगे इसे, करते हैं पी क्यू से छोटा है, तो पी क्यू से छोटा है इसका मतलब क्या हो जाएगा, पी क्यू से छोटा है यानी कि क्यू हो जाएगा बड़ा। पी क्या है, क्यू से छोटा है तो क्यू हो गया बड़ा। पी क्यू से छोटा है परंतु टी से लंबा है, परंतु टी से लंबा है कौन, ये पहले वाला, यानी टी से लंबा है कौन, टी से लंबा है पी, तो ये हो गया टी से लंबा हो गया पी। आर सबसे लंबा है तो आर सबसे लंबा कर देते हैं हम, इसको बाद में करेंगे। आर सबसे लंबा है तथा, तथा एस पी से छोटा है, यहाँ कुछ मतलब नहीं है इनका, एस पी से छोटा है ये बात है, एस पी से छोटा है, एस पी से छोटा है, एस पी से छोटा है यानी कि पी हो जाएगा बड़ा, एस पी से छोटा है तो ये हो गया छोटा, जिधर इसका मुंह बंद होगा ये होता छोटा, जिधर खुला होता है वो बड़ा, तो एस पी से छोटा है परंतु यहाँ फिर आया परंतु, परंतु जो आया इसके पहले वाले के लिए आएगा, परंतु सबसे छोटा नहीं है, परंतु सबसे छोटा नहीं है यानी कौन, यस, यस सबसे छोटा नहीं है, यस क्या है, सबसे छोटा नहीं है, एस सबसे छोटा नहीं है तो इसको हम सबसे छोटे पे नहीं रख सकते। तो ऊंचाई के घटते हुए क्रम में अंतिम से दूसरा कौन है, अब हम इसको अरेंज करेंगे। अरेंज कैसे करेंगे, अरेंज ऐसे करेंगे जैसे इन इक्वेशनों को अरेंज करते हैं तो कैसे अरेंज करेंगे, क्यू पी टी, तो ये हो गया Q P T, Q P T तो आ गया ये। पी और एस, पी और एस में अगर हम देखें तो एस सबसे छोटा नहीं होना चाहिए, एस सबसे छोटा नहीं होना चाहिए, तो एस कहाँ आ सकता है, एस बस यहीं आ सकता है, क्यू पी फिर आ जाएगा यहाँ एस, एस के सबसे लास्ट में हम कर देते हैं टी, सबसे छोटा कर देते हैं टी, एस बस यहीं आ सकता है, इधर तो कहीं आ ही नहीं सकता।
अब सबसे बड़ा कौन है? सबसे बड़ा आर, तो आर बचा हुआ है, सबसे बड़ा इसको कर देते हैं यहाँ। तो ये वाली क्वेश्चन बन गई आर क्यू पी एस टी, सबसे छोटा हो गया टी, सबसे बड़ा हो गया आर। पूछा क्या है? अंतिम से दूसरे स्थान, अंतिम यानी कि छोटे से, सबसे छोटा कौन है? टी, अंतिम से दूसरे स्थान पर, अंतिम से दूसरे स्थान पर यही एस आएगा, तो सी ऑप्शन हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये क्या है? यदि राहुल आदित्य से लंबा है किंतु रोहन से छोटा है और रोहन करण से लंबा है तो कौन सबसे लंबा है, यह हमें बताना है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, सबसे लंबा, सबसे छोटा या बीच में, ऐसे ही होते हैं। तो बताना क्या है हमें, इनमें सबसे लंबा बताना है। राहुल आदित्य से लंबा है, कैसे करेंगे? राहुल, राहुल आदित्य से लंबा है, लंबा मतलब क्या है? ये हो गया बड़ा। राहुल आदित्य से लंबा है किंतु रोहन से छोटा है, ये किंतु जब आता है, किंतु परंतु कुछ भी हो तो पहले वाले के लिए होता है, जो होगा तो इसके लिए होता है। तो क्या हो जाएगा ये? किंतु, यानी कि पहले राहुल वाले से संबंध होगा। तो पर किंतु रोहन से छोटा है, रोहन से छोटा है कौन? राहुल। रोहन से छोटा है राहुल, यहाँ आ जाएगा कौन? रोहन। यहाँ आ जाएगा रोहन, यानी क्या हो जाएगा? रोहन हो जाएगा पहले, रोहन के बाद फिर हो जाएगा राहुल, राहुल के बाद फिर हो जाएगा आदित्य। रोहन करण से लंबा है, रोहन क्या है? करण से लंबा है, तो रोहन क्या हो जाएगा? करण से भी लंबा हो जाएगा। यानी हम करण को अगर यहाँ रख दें, कहीं भी रख दें, हम यहाँ या यहाँ रख दें, कहीं भी रखें करण को, जैसे यहाँ रख दें करण को, करण को कहीं भी रखें, लेकिन रोहन ही सबसे लंबा होगा। ये राहुल से भी लंबा है, आदित्य से भी लंबा है, करण से भी लंबा है, करण से भी लंबा है, तो सबसे लंबा कौन हो जाएगा? रोहन हो जाएगा। तो रोहन हमें कहाँ दिख रहा है? रोहन दिख रहा है सी ऑप्शन में, तो सी ऑप्शन हो जाएगा सही। बस ऐसे ही आसान आसान क्वेश्चन हर शिफ्ट में देखने को मिल रहे हैं। आशा करता हूँ कि आपको सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर अच्छे से समझ आए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो पाने के लिए। तो वीडियो देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद।